Hi everyone, कैसे हैं आप सब? मैं राजन चाधरी आज हाजिर हुआ हूँ आपके लिए एक नई विकंसी लेकर के एक नई कमपनी की विकंसी लेकर के मेरी कोशिश रहती है कि आप सब के लिए कुछ नया लेकर के आउँ कुछ एक्स्टा लेकर के आऊं कुछ अच्छा लेकर के आऊं और मैं रिसर्च करता हूँ कि आप के लिए better companies क्या है उन में direct कैसे apply करना है होता क्या है कि आप लोग बहुत सारे मेरे भाई, मेरे बेहन, मेरे दोस्त apply करते हैं jobs के लिए consultants के पास जाते हैं और बहुत सारा पैसा खराब करते हैं हाला कि कई companies कहती है कि हमारे पास आप हमारी website पर जाकर के, careers में जाकर के direct apply कीजिए, पर आप नहीं करते हैं पता नहीं क्यों आपके अंदर एक हिम्मत नहीं होती है आप लोगों की आपको नोकरी नहीं मिलती है अगर मिलती भी है तो वो नोकरी आपकी मतलब की नहीं होती है बनना क्या चाते हो बना क्या दिये जाते हो मैं हमेशा एक बात करता हूँ कि आप वो करो जो आप करना चाते हो आप वो मत करो जो दुनिया आपसे कराना चाहती है प्राब्लम यही है कि आप वो कर रहे हो जहां दुनिया आपको धक्का मार रहे है तो प्लीज आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि जो भी जॉब्स मैं आपको बताता हूँ डारेक्ट एपलाई करना सीखिए क्या है 5-10-15 मिनिट लगा भी दोगे कम से कम कोशिश किजिए कि दिन में 5-6 जॉब्स के लिए आपने एपलाई कर देना है जितना टाइम है एपलाई करते चले जाएए मैंने बहुत सारे वीडियो अपने चैनल पे डाल रखे हैं मैं बताता हूँ कि किस तरह से आपने जॉब के लिए एपलाई करना है किस कंपनी में किस तरह से एपलाई करना है इसके इलावा कई जॉब्स में रपस ऐसी आती हैं जिसमें एपलाई नहीं किया जाता है उसके लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे 988-330068 पे आप अपना बायर टेटा भी बेज सकते हैं या मेरे को हेलो सेंट कर सकते हैं जिससे मेरी तरफ से आपको एक लिंक आता है उस लिंक को जॉइन करिए उसमें भी आपको बहुत सारी पिकेंसिस दिख जाती है और उसमें अपलाई करिए इमेल्स उसमें दे रखी होती हैं उनका फॉन नमबर मैं नहीं दे पाता हूँ कारण क्या है कि बहुत सारी कॉल्स चली जाती है बे मतलब की कॉल्स चली जाती है तो जिसके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है कंपनी को सब कुछ जबाब देना इसलिए मैं email ideas share करता हूँ जिस पर आपने अपना CV शेर करना होता है अपना एक अच्छा सा CV बना करके रख लीजिए एक cover letter अच्छा सा बना करके रख लीजिए अपने phone में, अपने computer में, अपने laptop में कहीं पर भी अच्छा सा CV बना करके रख लीजिए और cover letter भी अच्छा सा बना करके रख लीजिए, अपने आप पर invest कीजिए, आप क्या करते हैं, आप इधर उदर invest करते हैं, पैसे खर्चते हैं, consultants के पास जाते हैं, पैसे खराब करते हैं, अपने आप पर invest कीजिए, अपनी memory पर invest कीजिए, देखी फिर कैसे आपको job नहीं मिले हैं आपको एमेल भी कर सकते हैं आपकी इंटर्वियू कंड़क्ट भी हो सकती है बस चाहिए तो सिर्फ आपका एक जजबा आपका होसला किसे की बातों में आकर के अपना होसला मत गिरने दिया करो किसी की बातों में आकर के अपने जजबे को मत खो दिया करो मैं जो भी आपको विकेंसिस बताता हूँ, उन सभी पर अपलाई कीजी, आप मेरे चैनल पर बहुत सारे वीडियोज इस तरह के देख सकते हैं, जिसमें मैंने अलग अलग कमपनी के बारे में बता रखा है कि किस कमपनी में किस तरह से जॉब के लिए कैसे अपलाई करना है, आप को एक सिस्टम बताता हूँ, एक तरीका बताता हूँ, तो उसको अमल कीजिए ताकि आपको आने वाले टाइम में आपकी ड्रीम जॉब मिल सके, कई बार क्या होता है कि आपको जॉब नहीं मिलती है, आपके मतलब की जॉब नहीं मिलती है, आप बिजनस कीजिए, कम इन्व पर बताऊंगा कि किस तरह से इस company में आपने job के लिए apply करना है आईए है तुपा आ चुके हैं मेरे laptop की मेन स्क्रीन पर जहां पर मैं आपको बताऊंगा टैग्रोज chemicals में जॉब के लिए किस तरह से apply करेंगे आपके सामने मैंने सर्च बार में चाके लिखा टेग्रोज केमिकल्स इंडिया लेंट और कितने सारे यहां पर आपके पास लेंक्स हा गए प्लीज इधर उदर जाके क्लिक नहीं करना कन्फूजन्स हो सकती है पैसे खराब हो सकते है बैटर यही है जो लिंक मैं आपको बताता हूँ वहीं पर जाके आप लोग क्लिक करो अब यहां पर यह देखिए Tagrose Chemicals India Limited मैं यहाँ पर जाके क्लिक करता हूँ अब क्लिक करने के बाद क्या होता है जी आपके सामने Tagrose Chemicals India Limited का करियर का पेज खुल के आ गया इधर उधर जाके क्लिक नहीं करेंगे बस यहाँ पर सिधा apply करो आपका name job title क्या है आपकी email id resume कहां पर पढ़ा है place, mobile और address यह सारा कुछ यहाँ पर जाके आप fill out करो, send message कर दो सीधे details आपकी company में पहुँच जाएंगी जब भी company को लगेगा कि आप suitable candidate हो तो definitely वो आप से जरूर संपर्क करेंगे तो उमीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा आपको proper पता लग गया होगा किस तरह से इस company में job के लिए apply करना है तो positive mind के साथ apply कीजिए all the best all the best all the best हमेशा अपने आपको कहते रहो all the best दूसरों को भी कहते रहो all the best अगर कोई कह रहा है कि तो ये मत कर तो ये नहीं कर सकता तेरे को call नहीं आएगी तो उसको दूर कर दो उससे दूर हट जाओ सिर्फ उसी के करीब आओ जो आपको आपको होसला दे रहे हैं उसी के करीब आओ जो आपको खुशियां दे रहे हैं उसी के करीब आओ जो आपको कुछ बनने के लिए कुछ मॉटिवेट कर रहे हैं उसी के करीब आओ जो आपको नौकरी दे रहे हैं उसी के करीब आओ जो आपके होंसले को बढ़ा रहे हैं जो होंसले को तोड़ते हैं उनसे चार कदम के दूरी बना लो जो आपके पीट पीचे बात करते हैं उनसे चार कदम के दूरी बना लो समझे अभी एपलाई कीजिए साकरात्मक सोच के साथ एपलाई कीजिए ये सोच कर एपलाई कीजिए कि इसमें मैं एपलाई कर रहा हूँ और मेरी नौकरी इसी में ही लगेगी क्योंकि आप जो सोचते हैं आज नहीं कल वो होकर के रहता है सोचिए अभी सोचिए कि इसमें आपकी नौकरी लगने वाली है और एपलाई कीजिए तेकिस सामच